हेलो फ्रेंड्स, ये मैं आपको दिखा रही हूँ पिक्चर यहाँ के पुलिसमैन जो हैं, कई बार ये लोग घोड़े पे आपको घूमते हुए नज़र आएंगे, तो इनकी फ़ोटो ली थी। और ये जो है आपको देखना है कि ये ऐसी एंट्रेंस बनाई गई है जहाँ पे जो व्हीलचेयर यूज़र हैं उनके लिए स्लोप है और जो चल सकते हैं उनके लिए स्टेप्स हैं। तो कितनी अच्छी क्रिएशन बनाई हुई है, जो बहुत सोच के दिमाग से कि व्हीलचेयर वाले ये ना सोचें कि हम तो चल नहीं सकते, हम सीढ़ियों से कैसे जाएंगे। और ये जगह थी आइडियल होम शो, जो यहाँ यूके में साल में एक बार होता है। तो मैं यहाँ अपने बेटे के साथ गई थी, काफ़ी साल नहीं गए थे, इस साल सोचा चलो हो के आते हैं। तो जैसे ही हम अंदर गए, यहाँ पे वाइट मेटल की चीज़ें बनी हुई थी। तो वाइट मेटल काफ़ी हैवी मेटल होता है, तो इससे यहाँ इन्होंने टेबल लैंप बनाया हुआ है। इसका वज़न बहुत ज़्यादा होता है। ये बॉल है, इसमें आप फ्रूट बॉल की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, जस्ट एम्प्टी भी इसको डेकोरेशन के लिए आप रख सकते हैं। और ये बिल्कुल टार्निश नहीं होता, इसका रंग ख़राब नहीं होता, इसकी प्लेटिंग नहीं है, ये रियल वाला वाइट मेटल है, तो काफ़ी एक्सपेंसिव होता है। अब इसी मेटल का ये एक डॉग का स्टैचू बना हुआ है, साथ में ये बने हुए हैं कैंडल होल्डर्स, एक बड़ा वाला एक छोटा वाला। और ये आइटम आप देखिए, मगरमच्छ क्रोकोडाइल का एक फेस बनाया हुआ है, लेकिन इसकी डिटेलिंग आप देखिए कि कैसे उसका एक एक दांत, उसकी आंख का हिस्सा, उसके मुंह का ऊपर का नीचे का हिस्सा कितने मज़े से बनाया गया। और ये अगेन एक बॉल है जिसके नीचे दो एलिफेंट्स का स्टैचू है बने हुए, ये सभी वाइट मेटल से बने हुए हैं। और आगे आपको नज़र आएंगे कुछ प्रेशियस और सेमी प्रेशियस स्टोन्स होते हैं जो, तो इनमें अलग-अलग तरह के स्टोन्स हैं, उनके ऊपर लेबल लगे हुए हैं, आप देख सकते हैं। और इनसे या तो आप ज्वेलरी वगैरह भी बनवा सकते हैं। कई लोग वैसे ही इनको घरों में एक बॉल में डाल के रखते हैं एज ए डेकोरेशन, वो भी अच्छा लगता है। और कुछ इनमें हीलिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं, अगर आप अपने साथ अपने पर्स में रखें तो इन स्टोन्स का काफ़ी अच्छा इफ़ेक्ट होता है, ख़ास करके रोज़ क्वार्ट्स का। और इनमें एक और है एमेथिस्ट, जो पर्पल कलर का होता है, उनकी बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन और हीलिंग क्वालिटीज़ होती हैं। ये एमेथिस्ट का है। और ये है हिमालयन सॉल्ट का बना हुआ लैंप, जो नाइट लाइट की तरह यूज़ होता है। आप बेडरूम में कहीं एक अपने बेड साइड टेबल के ऊपर रख सकते हैं और इससे भी बहुत ज़्यादा हीलिंग होती है। तो ये बहुत अच्छे अच्छे स्टाइल में इन्होंने पेंटिंग करके और हिमालयन सॉल्ट का ये इन्होंने टेबल लैंप बनाया हुआ है।
और ये हमने ऊपर से पिक्चर ली थी, दो तीन फ्लोर थे, तो ये ऊपर से पिक्चर ली थी कि कितना बड़ा एरिया है और यहाँ पे कितनी तरह के स्टॉल्स वगैरह बने हुए हैं। तो काफ़ी बिज़ी था, लेकिन पूरा घूमना बहुत मुश्किल होता है। थोड़ा सा घूमा हमने, उसके बाद कुछ खाने पीने का लिया और फिर हम लोग जल्दी वापस आ गए थे। तो यहाँ अगेन स्टोन से कार्व करके अलग अलग शेप्स दे के उनको बनाया गया है और ये काफ़ी एक्सपेंसिव स्टोन होते हैं। और इनको वो देखें, साथ में गोल्ड प्लेटिंग की हुई है इनकी। और ये ब्लू कलर में गणेश जी हैं जो हमारे हिंदुइज्म में इनका पूजा जाता है, इनको बहुत अच्छा बनाया है, इसकी शेप बहुत अच्छी है। और कई एनिमल्स की शेप दी गई हैं। ये एक बॉल की शेप दी है ग्रीन कलर में। और यहाँ देखिए बर्ड्स, इवन पत्थर में से तराश के बर्ड बनाए गए हैं और कितने प्यारे लग रहे हैं। ये एक बड़ा रॉ मटेरियल एमेथिस्ट का है, जब माइन से निकालती हैं तो वो ऐसा लगता है देखने में। तो जी ये रहा हमारा फूड कोर्ट, जहाँ से हमने कुछ खाने पीने का सामान लिया और बहुत नाइस था फूड भी हर तरह का। और कुछ था आइसक्रीम पार्लर भी ये वाला, और बहुत मज़े की आइसक्रीम थी, वो भी लेके हमने खाई।